तो आज देखेंगे कि पेज लेआउट क्या होता है। और उसके बाद पेज लेआउट में भी दो तरह का होता है, एक नॉर्मल पेज लेआउट, एक होता है कॉम्पैक्ट पेज लेआउट, और फिर हम देखेंगे कि list view क्या होता है। तो अब इसमें पेज लेआउट है, बहुत ही नॉर्मल सा चीज़ है। पेज लेआउट बेसिकली किसी भी ऑब्जेक्ट का, कोई भी ऑब्जेक्ट हमने बनाया, वो कस्टम हो या स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट हो, उसमें जो फील्ड्स हम बनाते हैं तो कौन से फील्ड्स किस जगह पे दिखेगी और कौन सी फील्ड कहाँ पे दिखेगी, रिक्वायर्ड होगी या रीड ओनली होगी, वो सारी चीज़ें हम पेज लेआउट के थ्रू कंट्रोल करते हैं। पेज लेआउट बेसिकली एक तरह से यूआई में दिखाता है कि आपका कौन सा फील्ड कहाँ पे दिखेगा उस ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है, वो सारी चीज़ें हैं।
जी।
तो अभी अगर हम नॉर्मल बात करें तो हमारे पास जो भी रिकॉर्ड थे, जैसे कि हमारे पास एम्प्लॉयज़ का है, कंपनी का है, कस्टमर्स का, अगर हम कोई भी एक एम्प्लॉय ओपन करें तो ये बेसिकली जो भी ये दिख रहा है ये एक्चुअली में एक पेज लेआउट है, ठीक है।
जी।
ये एक पेज लेआउट है जिसमें एक ही साइड में, लेफ्ट साइड में सारी की सारी फील्ड्स एडेड हैं, राइट में सिर्फ एक फील्ड है और कोई नहीं है, है ना।
जी।
तो ये सारी की सारी बेसिकली, और जो रिलेटेड लिस्ट में अभी भी कुछ नहीं है, ठीक है, कुछ है नहीं इसके अंदर, बट उसका रिलेटेड लिस्ट का भी देखेंगे अभी, है ना। तो ये बेसिकली पेज लेआउट है। अगर हम यहीं पे इसकी कंपनी है नहीं है, कंपनी में अगर जाएं और कोई भी कंपनी ओपन करें तो ये भी सेम चीज पेज लेआउट है। ये जो बटन्स हैं ये सब पेज लेआउट से कंट्रोल होती हैं, ठीक है।
जी।
और यहाँ पे भी कुछ फील्ड्स दिखती हैं, वो भी पेज लेआउट से कंट्रोल होती हैं। रिलेटेड लिस्ट में क्या दिखेगा क्या नहीं दिखेगा वो पेज लेआउट से कंट्रोल होता है, ठीक।
जी।
मतलब कि सब कुछ जो कुछ भी यूआई में दिखता है वो सारा का सारा कुछ पेज लेआउट से कंट्रोल होता है, ठीक है। अब हम हम अपना भी बना सकते हैं पेज लेआउट। वैसे जितने भी कस्टम ऑब्जेक्ट होते हैं या जितने भी स्टैंडर्ड ऑब्जेक्ट होते हैं उन सबका अपना पेज लेआउट पहले से होता है। हम चाहें तो हम उसी को मॉडिफाई कर सकते हैं और हम चाहें तो उसी को हम डिलीट करके नया नया भी बना सकते, मतलब डिलीट नहीं, हम नया भी बना सकते हैं, फिर पुराना डिलीट कर सकते हैं, ठीक है।
जी।
और पेज लेआउट जो है वो मतलब कि कौन सा पेज लेआउट किस यूजर को दिखेगा वो एक कॉन्सेप्ट होता है रिकॉर्ड टाइप का, उसमें से उससे पता चलता है। अभी हम रिकॉर्ड टाइप की बात नहीं कर रहे हैं, तो अभी इतना समझो कि जो पेज लेआउट होता है वो रिकॉर्ड टाइप से कंट्रोल होता है।
जी।
अगर रिकॉर्ड टाइप नहीं है तो वो प्रोफाइल से कंट्रोल होता है, ठीक है।
जी।
क्योंकि अभी हमने कोई रिकॉर्ड टाइप क्रिएट नहीं किया है किसी भी ऑब्जेक्ट में, तो हर एक ऑब्जेक्ट में एक बाय डिफॉल्ट होता है, ठीक है। अब जैसे पेज लेआउट है, ये रिकॉर्ड टाइप्स के साथ काम करेंगे और बहुत ही मतलब एक वो होता है, बढ़िया कॉन्सेप्ट है रिकॉर्ड टाइप का, क्या होता है कैसे होता है उसकी बात करेंगे, ठीक है।
और हर एक ऑब्जेक्ट में एक डिफॉल्ट रिकॉर्ड टाइप होता है, हर एक ऑब्जेक्ट में, वो चाहे कस्टम हो चाहे स्टैंडर्ड हो, एक होता है डिफॉल्ट रिकॉर्ड टाइप जिसको हम देख नहीं सकते, बट ये होता है, इसका नाम होता है मास्टर, ठीक है।
जी।
एक मास्टर करके डिफॉल्ट रिकॉर्ड टाइप होता है जो हमें दिख दिखता नहीं है, ठीक है, हमें फील्ड्स में कहीं नहीं दिखता है, कहीं पे भी नहीं दिखता। लेकिन अगर हम बात करें कोडिंग, कोड के थ्रू कोशिश करें इसको गेट करने की, तो हमें रिकॉर्ड टाइप दिखता है, ठीक है। अगर हम कोड के थ्रू कोशिश करें तो हमें रिकॉर्ड टाइप दिखता है, ठीक।
जी।
तो वो हमारा एक होता है। ओवरऑल अभी हम Page Layouts की बात करें तो Page Layouts एक तरह से हमारी फील्ड्स कैसे दिखेगी, कहाँ पे दिखेगी, वो सारा कुछ कंट्रोल करता है। मतलब फील्ड यूआई में कैसे दिखेगी, यहाँ पे कैसे दिखेगी, ये वाली एक्टिव फील्ड इधर दिखेगी या इंडिया कंट्री फील्ड इधर दिखेगी, वो एडजस्टमेंट्स या फिर उसको कह सकते हैं कि प्लेसमेंट जो फील्ड का होगा, किधर होगा, कैसे होगा, वो Page Layouts कंट्रोल करता है। किसको फील्ड दिखेगी वो Page Layouts कंट्रोल नहीं करता, कि कौन सी फील्ड किसको दिखेगी उससे Page Layouts का कोई लेना देना नहीं है,
जी।
ठीक है।
ठीक है।
Page Layouts नॉर्मल सिर्फ और सिर्फ डिस्प्ले के लिए यूज होता है, और उसमें हम पता क-, मतलब बता सकते हैं कि कौन सी फील्ड किधर दिखानी है, ठीक है। अब अगर हम बात करें तो हम नॉर्मल एक एम्प्लॉय के जो हमारा रिकॉर्ड टाइप है, सॉरी Page Layouts है, इसको मॉडिफाई करेंगे। उसके लिए हम जाएँगे, अ, सेटअप पे जाके यहाँ से ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाएँगे। ऑब्जेक्ट मैनेजर, यहाँ पे एम्प्लॉय सर्च करेंगे जो हमारा ऑब्जेक्ट है, और यहाँ पे जाएँगे और यहाँ पे Page Layouts है, ये जो दिख रहा है Page Layouts. अभी तक हम-, हमने डिटेल्स पे बात करी थी, उम, फील्ड्स एंड रिलेशनशिप्स पे बात करी, फिर हमने वैलिडेशन रूल्स पे बात करी, ठीक है, और फिर हमने लुकअप फिल्टर्स पे भी बात करी थी, ठीक।
हम्म, जी। हम्म, जी।
और अब हम बात करते हैं Page Layouts की।
हम्म,
तो अगर हम Page Layouts में आए तो यहाँ पे देखोगे तो एक बाय डिफॉल्ट पहले से Page Layouts बना हुआ है, ठीक है। अगर हम न, हमें नया बनाना हो तो हम न्यू पे क्लिक करके नया बना सकते हैं, ठीक है।
जी।
और अगर हमें इसी को मॉडिफाई करना हो तो हम, हम नया बनाते तब हैं जब हमारे पास कई तरह, कई सारे रिकॉर्ड टाइप होते हैं, ठीक है।
जी।
हम नया तब बनाते हैं जब हमारे पास कई सारे रिकॉर्ड टाइप होते हैं। तो अगर हमारे पास रिकॉर्ड टाइप है ही नहीं तो हम नया नहीं बनाएँगे, हम उसी को जो एग्जिस्टिंग है उसी को मॉडिफाई कर लेंगे, ठीक है।
जी। ठीक है।
तो हम इस पे एम्प्लॉय लेआउट पे जाके क्लिक करेंगे, जो नेम है उस पे क्लिक करेंगे तो ये ऐसे कुछ खुलेगा।
हम्म,
तो यहाँ पे देखोगे फील्ड्स हैं, फील्ड्स यहाँ पे सारी दिखेंगी, जो एडेड होंगी वो यहाँ दिखेंगी, जो नहीं एडेड होंगी वो भी दिखेंगे, ठीक है। मतलब सारी फील्ड्स हैं। फिर बटन्स है हमारे पास, और quick actions, mobile actions, lookups, related list, reports. तो हम Page Layouts में रिपोर्ट्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है, वीएफ पेजेस भी ऐड कर सकते हैं, वो अलग चीज़ है, उसके बाद में बात करेंगे।
जी।
हम्म, तो ये सारी चीजें हम कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर देखो तो ये जो है इंफॉर्मेशन है, ये कह रहा है header visible on edit only, ठीक है। तो अभी अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे कहीं पे भी इंफॉर्मेशन टाइप का कुछ नहीं दिख रहा, लेकिन अगर इसको एडिट करें तो अच्छा यहाँ पे भी बेसिकली वो दिख नहीं रहा है, ठीक है।
जी। जी।
बट ये जो हेडर है ये अभी इसने कहा कि विजिबल ऑन एडिट ओनली है, तो इसको अगर चाहो कि यहाँ पे भी दिखे। अब ये हेडर, जो ये हेडर सेक्शंस होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब जैसे इसमें हमने ये जो गियर आइकन है इस पे क्लिक किया, सॉरी रेंच पे, और हमने कर दिया डिटेल पेज, और जब हम डिटेल पेज करेंगे तो ये इंफॉर्मेशन ऐसे दिखने लगा। सिमिलर अगर हम नीचे सिस्टम इंफॉर्मेशन को भी कर दें और हम कस्टम लिंक को भी, को भी कर दें, तो इससे होगा क्या कि ये जो हमारा सेक्शन है ये दिखने लगेगा।
जी।
अभी क्या है कि सारा कुछ एक ही उसमें दिख रहा है, यहाँ पे पता ही नहीं चल रहा कि ये सिस्टम इंफॉर्मेशन है जो क्रिएटेड बाय और ये सब है।
जी।
अब इसको हम क्विक सेव कर दें, अगर क्विक सेव करेंगे तो वो यहीं पे रहेगा और सेव भी कर देगा पीछे, ठीक।
जी।
अब अगर हम इसको क्विक सेव करके इसको रिफ्रेश करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि सेक्शन बन गया, इंफॉर्मेशन का बन गया। इस पे क्लिक करोगे तो वो कोलैप्स और एक्सपेंड होगा, ठीक। और नीचे क्रिएटेड बाय का आ गया, तो मतलब ये पूरा अलग हो गया, ठीक है।
जी। हाँ जी।
ये पूरी तरह से दिखा रहा है कि इसके अंदर स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन, एम्प्लॉय की इंफॉर्मेशन आएगी जो भी है, ठीक।
जी।
अब <clears throat> चाहो तो जैसे कि अब कुछ फील्ड्स हैं जो इधर लाना चाह रहे हो, ठीक है, या फिर हाँ, या फिर लेट्स से कि एज, अब जो भी है इसको ड्रैग, इसको पकड़ो, ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो इधर, क्योंकि ये दो कॉलम है, ठीक है, तो ऐसे अपने आप दिख जाएगा, ठीक है।
हम्म,
यहाँ <clears throat> यहाँ पे आओगे ये परसेंटेज कंपनी, तो अब देखो कि ये कुछ फील्ड्स इधर हैं, कुछ फील्ड्स इधर हैं, ठीक। अब इसको क्विक सेव कर दो फिर से, क्योंकि अभी भी हम इस पे काम कर रहे हैं, और इस पे वापस जाके इसको रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे अब देखोगे दोनों तरफ फील्ड दिखने लगी, दिखने लगी ना, ठीक है, कि ये दोनों तरफ फील्ड दिखने लगी, ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी।
अभी इसमें क्या है कि ये इंफॉर्मेशन जो है वो मिक्स है। सैलरी का अगर हमें कुछ अलग सेक्शन चाहिए, ठीक है, सैलरी का अगर हमें एक अलग सेक्शन चाहिए, जैसे कि अभी क्या है कि सारा कुछ एक ही सेक्शन में है, तो अभी हमें इसमें ढूंढना पड़ेगा कि सैलरी क्या है और पीएफ परसेंटेज कितना है, ये सारी चीजें हमें ढूंढनी पड़ेंगी, है ना।
जी। हाँ जी।
तो हम अगर एक अलग से सेक्शन बना दें जिसमें हम कहते हैं सैलरी इंफॉर्मेशन, तो उससे क्या होगा कि हमें ढूंढना नहीं पड़ेगा, वो एक सेक्शन में मिल जाएगा हमें। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे अगर ऊपर देखोगे तो यहाँ पे क्या आ रहा है, सेक्शन, फील्ड्स के अंदर, फील्ड्स के अंदर सेक्शन, है ना।
हाँ जी।
तो इसको अगर यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो जहाँ पे भी सेक्शन ऐड करना होगा वहाँ पे ये ग्रीन कलर की लाइन बन जाएगी, जहाँ पे वो पॉपुलेट हो रहा होगा।
हम्म,
अगर नीचे जाओगे तो यहाँ पे बन गई, यहाँ, यहाँ पे बन गई, ऊपर जाओगे ऊपर बन गई। तो जहाँ पे भी ऐड करना हो वहाँ पे सेक्शन ऐसे चल के छोड़ देना, उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना, ठीक। फिर से एक बार दिखा देता हूँ, ये सेक्शन वाला है, इसको पकड़ो, फिर ड्रैग एंड ड्रॉप करो, और जहाँ पे भी छोड़ना हो, ये जो, अ, ब्लू सॉरी वो बड़ा सा ग्रीन कलर का लाइट है उस पे वो बताएगा कि यहाँ पे ड्रॉप हो सकता है। जैसे यहाँ पे क्या कह रहा है, नहीं हो सकता, है ना, सेक्शन के जस्ट बगल में वो क्रॉस साइन आ गया है ना।
जी। हाँ जी।
लेकिन जैसे ऊपर जाएगा तो यहाँ पे कह रहा हो सकता है, तो वहां छोड़ दो। तो जब छोड़ोगे तो यहाँ पे आएगा कि कैसे होगा। अब इस पे जो है, जैसे हमने दे दिया कि सैलरी इंफॉर्मेशन, इसका नाम दे दो सैलरी इंफॉर्मेशन, ठीक है।
जी।
और यहाँ पे लेआउट क्या होगा, एक एक कॉलम या दो कॉलम। अभी क्या है, ये दो कॉलम है क्योंकि दोनों जगह फील्ड ला सकती हैं, ठीक है।
जी।
चाहो तो इसको एक कॉलम भी कर सकते हो, वो जरूरत पड़ने पे एक कॉलम की किया जा सकता है।
हम्म,
जैसे कोई रिच टेक्स्ट फील्ड है जिसमें बहुत सा इंफॉर्मेशन है तो वो एक कॉलम उसको उसके लिए यूज किया जा सकता है, वन कॉलम, ठीक है।
जी।
उसके बाद ये टैब की ऑर्डर आता है कि लेफ्ट टू राइट चलेगा या कैसे चलेगा, ठीक है।
हम्म,
जब हम किसी इनपुट में होते हैं, जैसे कि अभी हम जाएं इस पे, इस पे हैं, हम यहाँ पे हैं, या उसके बाद हम टैब दबाएं अपने कीबोर्ड में, तो ये बताएगा कि आपका किस ऑर्डर में चलेगा। तो इसने left to left to right कर रहा है, ठीक है। पहले लेफ्ट जाएगा फिर राइट फिर लेफ्ट, ऐसे कर रहा है।
हाँ जी।
तो वो यही पूछ रहा है यहाँ पे कि <clears throat> आपका ये जो टैब की होगा वो किस ऑर्डर में होगा, लेफ्ट टू राइट होगा या टॉप डाउन होगा, मतलब पहले वन टू थ्री फोर ऐसे, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट लोग लेफ्ट राइट ही रखते हैं, जो बाय डिफॉल्ट होता है वही रखते हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि इससे ज्यादा कुछ फर्क पड़ता नहीं है।
जी।
तो ये हो गया। उसके बाद हमने किया ओके। अब हम ओके करेंगे तो यहाँ पे हमारे एक सैलरी इंफॉर्मेशन का अलग से सेक्शन आ गया, ठीक है।
हाँ जी।
अब इसके अंदर हमें अपनी फील्ड डालनी है, तो अगर वो फील्ड यहाँ पे है तो लेट्स से कि मैं इसको यहाँ पे वापस रिमूव करता हूँ। दो चीजें हैं, अगर कोई फील्ड यहाँ पे एडेड है और उसको हटानी है तो कैसे करोगे, उस फील्ड के ऊपर जाओ और ये जो माइनस वाला है इस पे क्लिक करोगे तो हट जाएगी और यहाँ दिखने लगेगी फील्ड्स वाले पे, ठीक है।
जी। जी।
इसी तरह अगर हम पीएफ की बात करें और फाइनल सैलरी जो भी तीन फील्ड्स था वो हमने हटा दिया, ठीक।
जी।
अब अगर हमें यहाँ से फील्ड इसमें चाहिए तो हम क्या करेंगे, उस फील्ड को पकड़ेंगे और ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे उस अपने सेक्शन के अंदर, ठीक है।
जी भैया। हम्म,
तो जब हम ये चीज करेंगे तो इससे हमारा क्या होगा, उस नए सेक्शन में वो फील्ड आ जाएंगे, ठीक।
हाँ जी।
ये चीज होती है।
हम्म,
अब जैसे प्रोफाइल पिक्चर है, इसके लिए हम नया सेक्शन बना सकते हैं प्रोफाइल पिक्चर का, ठीक है। प्रोफाइल पिक्चर का एक नया सेक्शन बना दिया, एक कॉलम ले लिया क्योंकि एक ही कॉलम चाहिए हमें, और उसमें इस इमेज को डाल दी, ठीक।
जी। हम्म,
तो ये देखोगे इतना बड़ा सा एक कॉलम हो गया, ठीक है।
हाँ जी।
और इसको क्विक क्विक सेव कर लो। जब इसको क्विक सेव करोगे तो यहाँ पे देखोगे कि अब चीजें बदल गई, इंफॉर्मेशन आ गया, सैलरी इंफॉर्मेशन आ गया, प्रोफाइल पिक्चर आ गया, उसके बाद सिस्टम इंफॉर्मेशन आ गया, ठीक है।
जी।
ये सारी चीजें हैं। अब जैसे प्रोफाइल पिक्चर बहुत बड़ी लग रही है तो इसको छोटा कर सकते हैं।
हम्म, हम्म,
हाँ, कुछ पूछ रहे हो?
नहीं भैया।
अच्छा, कोई डाउट नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं है।
हम्म, क्यों ये प्रोफाइल पिक्चर इसलिए बड़ा हुआ ना भैया क्योंकि हमने सिंगल कॉलम में डाला है।
हमने फार्मूला फील्ड में विथ और हाइट नहीं दी है, फार्मूला फील्ड से ही वो प्रोफाइल पिक्चर हो रही है ना, या कहीं और से हो रही है?
हम्म हम्म, नहीं, फॉर्मूला फील्ड।
सिंगल कॉलम की वजह से नहीं है। ले, ये देखो छोटा हो गया वो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है वो <clears throat> इसलिए था क्योंकि हमने उसको विथ एंड हाइट नहीं दी थी, तो जो भी उस इमेज की विथ और हाइट है उसने वही उस इमेज का विथ और हाइट लेके वहां पे दिखा दिया था उसको। ठीक है, हमें यहाँ हमारा ये अब इस पे देखोगे तो छोटा सा आ रहा है।
हाँ जी।
ठीक है, तो अब यहाँ पे जो हमारा एम्प्लॉय का ये लेआउट ये पूरा का पूरा सही हो गया। ठीक है, अब अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या है कि कंपनी रिक्वायर्ड फील्ड नहीं है और सैलरी भी रिक्वायर्ड फील्ड नहीं है, पीएफ परसेंटेज भी रिक्वायर्ड नहीं है, एज मतलब हायर डेट भी नहीं है, ठीक है, और जेंडर भी नहीं है।
हाँ जी। जी।
तो अगर हम चाहें कि ये फील्ड्स हमें रिक्वायर्ड बनानी है, ठीक है, तो हम Page Layouts से भी रिक्वायर्ड बना सकते हैं फील्ड को।
जी।
कैसे? अब चलते हैं Page Layouts में। लेट से कि हमें जेंडर बनानी है रिक्वायर्ड, तो जो रिक्वायर्ड फील्ड होगी पहली बात तो उसके आगे ये स्टार साइन होगा रेड कलर का, ठीक है, ये दिख रहा है, और इसको रिमूव भी नहीं कर सकते हम Page Layouts से।
जी भैया।
अगर रिमूव करेंगे तो ये एरर देगा कि this field must be displayed on the page layout and can not be removed.
ओ, ओ,
ठीक है, तो रिक्वायर्ड फील्ड्स को हम Page Layouts से नहीं हटा सकते। ठीक है, अब जैसे कि ये फील्ड है, जेंडर को रिक्वायर्ड बनाना है, तो इस फील्ड पे सेलेक्ट करो और ये जो उसके आगे रिमूव वाले पे क्लिक नहीं करना है, उसके आगे जो रेंच आइकॉन है प्रॉपर्टीज का उस पे क्लिक करना है।
जी।
आप यहाँ पे आ रही हैं दो ऑप्शन, उस फील्ड को रीड ओनली भी बना सकते हो, उस फील्ड को रिक्वायर्ड भी बना सकते हो।
जी।
तो अगर रिक्वायर्ड पे क्लिक करके ओके करोगे तो ये फील्ड रिक्वायर्ड दिख रही है, क्योंकि ये फील्ड हमने रिक्वायर्ड बनाई है तो हम इसको रिमूव कर सकते हैं यहाँ से, अगर हम चाहेंगे तो रिमूव हो जाएगी।
हाँ जी।
ये देखो रिमूव हो रही है, ठीक है, वो है।
हाँ जी।
इसी तरह हमें अगर हायर डेट बनानी है तो हम हायर डेट पे आके उसको रिक्वायर्ड कर देंगे, और सैलरी बनानी है तो लेट्स सैलरी को रिक्वायर्ड करते हैं, और जो हमारा पीएफ था उसको भी। अब ये जो फार्मूला फील्ड्स हैं ये देखो कि रीड ओनली जो फील्ड्स होती हैं उसके आगे ये लॉक बन जाता है।
हाँ जी।
कोई भी फील्ड होगी जो रीड ओनली होगी उसके आगे लॉक बन जाएगा। रीड ओनली मतलब फार्मूला फील्ड्स या फिर हमारा रोल अप समरी फील्ड।
जी।
ठीक है, इस पे अगर प्रॉपर्टीज पे जाओगे तो बाय डिफॉल्ट वो रीड ओनली सेलेक्ट होगा और रिक्वायर्ड का कोई ऑप्शन नहीं आएगा। ठीक है, दूसरी चीज लेट से कि अगर स्टेट या स्किल्स को रीड ओनली बनाना चाह रहे हो, ठीक है, तो इस पे क्लिक करो तो यहाँ पे रीड ओनली आएगा और इस पे क्लिक करके ओके कर दोगे तो स्किल सब रीड ओनली दिख रहा है।
जी।
ठीक है, स्किल सब रीड ओनली दिख रहा है, दिख रहा है ना,
हाँ जी, लॉक का साइन आ गया।
हम्म, लॉक का साइन आ रहा है। ठीक, और अगर कंट्री जो है हमारा, अगर उसको भी हमें बनाना है कि हम बनाना चाह रहे हैं रिक्वायर्ड, तो हम उसको रिक्वायर्ड बना देंगे। ठीक है, अब कंट्री का क्या है, कंट्री का डिपेंडेंसी है स्टेट पे, तो हम स्टेट इधर ले आएंगे, और स्टेट की डिपेंडेंसी है हमारी सिटी पे, तो हम सिटी ले आएंगे सही जगह पे।
जी।
ठीक है, मतलब कि हम फील्ड्स को, जो भी डिपेंडेंसी फील्ड्स होती हैं उनको हम सही जगह पे ला के रखते हैं। ठीक है, जिससे कि हमें ढूंढना ना पड़े कि वो कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई।
जी।
ठीक है, तो अब ये कंट्री का डिपेंडेंसी स्टेट है, स्टेट का डिपेंडेंसी सिटी है, इसलिए हमने एक ही जगह डाल दिया।
जी।
एक्टिव से डिपेंडेंसी थी स्किल्स में, तो स्किल्स को एक्टिव के साथ डाल दिया।
हम्म, जी।
ठीक, ये है। अब अगर हम इसको सेव करें और वापस जाएं यहाँ पे, इसको फिर से रिफ्रेश करें पेज को, तो आप यहाँ पे देखोगे कि जो हमारा फील्ड था वो अब सही जगह पे है। ठीक है, और अब अगर हम इसके प्लस पे क्लिक करें तो ये देखो हायर डेट है, हमने रिक्वायर्ड बनाई थी, जेंडर, कंट्री, ठीक है, स्किल्स को हमने रीड ओनली बनाया था, बट ये रीड ओनली नहीं दिखा रहा है, इसका वो रीड ओनली है, वो दिखा क्यों नहीं रहा है वो अभी हम बात करते हैं। फिर सैलरी और पीएफ, ठीक है, ये सारे रिक्वायर्ड फील्ड हो गए। अब अगर हम कोशिश करें सेव करने की तो ये सेव नहीं करने देगा हमको।
हाँ जी।
ठीक है, अब हम यहाँ पे डाल सकते हैं जो भी, अगर हम कुछ भी डाल दें, ठीक है, और यहाँ पे कंट्री लेट से कि हम इंडिया जो भी है हमारा सेलेक्ट करते हैं, स्टेट, ठीक है, सिटी, जो सैलरी है। अब अगर हम ये डालें तो ये सेव हो जाएगा। ठीक है, स्किल्स को भी हम यहाँ सेलेक्ट से हमने सेलेक्ट कर लिया कुछ, ठीक, और इसको सेव कर दिया। तो नेम, नेम, अच्छा name can not contain test, हाँ सही है, नहीं कंटेंस कर सकता, बारबरा लेवी, और इसको कर दिया सेव। ठीक है, तो अब अगर देखो तो अब हमारा रिकॉर्ड सेव हो गया। अगर हम नया रिकॉर्ड बनाने की कोशिश करें, एम्प्लॉयज पे जाके न्यू पे क्लिक करें, तो यहाँ पे देखोगे वो जो लेआउट हमने चेंज किया था उसी हिसाब से यहाँ पे फील्ड दिखेंगी। ठीक है, अभी ये देखो, हाँ ये इंफॉर्मेशन हो गया, ये सैलरी इंफॉर्मेशन हो गया, बाकी वाले जो फॉर्मूला फील्ड वगैरह हैं वो नहीं दिखेंगे। ठीक, वो उसी हिसाब से दिख रहा है।
जी जी।
ठीक है, <clears throat> उसी हिसाब से दिख रहा है ना।
हाँ जी।
हम्म, तो हम बात कर रहे थे स्किल्स रिक्वायर्ड, वो रीड ओनली क्यों नहीं बना। ठीक है, हमने पेज लेआउट से तो बना दिया, बट यहाँ पे रीड ओनली क्यों नहीं दिख रहा। तो जो salesforce एडमिन होता है ना, उसको एक परमिशन होती है कि वो रीड ओनली फील्ड्स को एडिट कर सकता है। जो salesforce एडमिन की जो प्रोफाइल होती है, जो स्टैंडर्ड salesforce एडमिन की प्रोफाइल होती है, उस प्रोफाइल को परमिशन होती है कि वो कोई भी रीड ओनली फील्ड्स को एडिट कर सकता है।
जी।
एडिट रीड ओनली फील्ड्स, उसको एक परमिशन होती है। ठीक है, और वो रीड ओनली फील्ड्स कौन सी हो सकती हैं, या तो वो फील्ड फील्ड लेवल से रीड ओनली बनाई गई हो या Page Layouts से रीड ओनली बनाई गई हो।
जी।
फार्मूला फील्ड्स और रोल अप समरी फील्ड्स को छोड़ के कोई भी रीड ओनली फील्ड वो एडिट कर सकता है।
ठीक है भैया।
वो परमिशन होती है उस यूजर को, एडमिन यूजर को ये परमिशन होती है, ठीक है।
जी।
इसीलिए अगर कोई फील्ड तुम यहाँ से जाके, लेट से कि अगर मैं एम्प्लॉय में एक फील्ड जाऊँ, एम्प्लॉय में जाके एक और कोई फील्ड बना दूँ जो कि बाय डिफॉल्ट रीड ओनली है, ठीक है, न्यू पे क्लिक किया और लेट से कि एक डेट टाइम डेट फील्ड बना दिया, ठीक है, और इसमें हम कह दें करंट टाइम, ठीक है, फार्मूला एडिटर यहाँ पे हमने डाल दिया टुडे, ठीक है, डिफॉल्ट वैल्यू डाल रहे हैं, हालांकि ऐसा कुछ होगा नहीं इससे, ठीक है, और डिफॉल्ट वैल्यू की बात हो रही है टुडे, और इसको मैं रीड ओनली कर देते हैं यहाँ से, यहाँ से इसको रीड ओनली करते हैं, ठीक है, ये रीड ओनली है।
जी। ठीक है।
इसको नेक्स्ट किया, ऐड लेआउट में ऐड कर दो और इसको सेव कर दो। तो जब इसको ऐड करोगे और रिफ्रेश करोगे तो क्या होगा कि वो करंट टाइम, ये देखो वहां से हमने रीड ओनली बनाया, बट हम इसको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, एडमिन इसको चेंज कर सकता है, एडमिन कैन चेंज दिस,
जी।
ठीक है। ये जो करंट टाइम फील्ड है एडमिन इसको चेंज कर सकता है, ठीक है, इसलिए रीड ओनली चेंज हो गया। तो अब अगर देखा हो तो हमने जो है फील्ड को रीड ओनली भी बना दिया, हमने फील्ड को रिक्वायर्ड भी बना दिया, कहाँ से, Page Layouts से, ठीक है।
जी।
तो अब अग-, जो हमने कॉन्सेप्ट देखा वो हमने देखा तीन, फील्ड को अगर रिक्वायर्ड बनाना हो तो हम डेफिनेशन लेवल से बना सकते हैं, फील्ड को अगर रिक्वायर्ड बनाना हो तो हम वैलिडेशन रूल से भी बना सकते हैं, और फील्ड को अगर रिक्वायर्ड बनाना हो तो हम Page Layouts से भी बना सकते हैं।
जी। हाँ जी। जी।
तो अगर कोई क्वेश्चन पूछता है कि हम फील्ड को कैसे लेआउट बना सकते हैं, तो ये हमारे पास तीन ऑप्शन होते हैं फील्ड को रिक्वायर्ड बनाने के।
जी।
और रीड ओनली बनाने के फील्ड को हमारे पास ऑप्शन होते हैं Page Layouts और फील्ड डेफिनेशन,
जी।
ठीक है, उससे हम रीड ओनली बना सकते हैं। वैसे यूज तो हम वैलिडेशन रूल का भी कर सकते हैं उसको बनाने का, बट ऐसा हमें करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, क्योंकि रीड ओनली बनाने का मतलब ही वही है कि उसको रीड ओनली कर दो,
जी।
ठीक है। ये होते हैं हमारे Page Layouts और Page Layouts का बेसिक। अब अगर हम बात करें इसी Page Layouts में बटन्स की, ये जो हमारे यहाँ पे दिखते हैं ये बेसिकली बटन्स होते हैं, ठीक है, क्विक एक्शंस होते हैं ये। अब जैसे यहाँ पे आगे न्यू कॉन्टैक्ट, न्यू अपॉर्चुनिटी और ड्रॉप डाउन पे क्लिक करें तो new case, new lead, delete, clone, change owner, printable view, sharing, sharing hierarchy, ये सब बटन्स हैं, ठीक है।
जी।
अब अगर हम, क्योंकि हमें ये न्यू कॉन्टैक्ट, न्यू अपॉर्चुनिटी, लीड और केस, इन चारों की वैसे भी कोई जरूरत है नहीं,
हाँ जी।
ये चारों का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, तो हमें अगर ये हटाना हो तो जब हम लाइटनिंग में होते हैं, ये लाइटनिंग इन्वायरमेंट है, जब हम लाइटनिंग इन्वायरमेंट में होते हैं तो हमें जब भी बटन्स पे काम करना होता है तो हम इस पे जाते हैं, मोबाइल एंड लाइटनिंग एक्शंस।
जी भैया।
ठीक है, इस पे जाते हैं तो ये आ, आ जाता है एक Salesforce mobile and lightning experience actions. By default अगर पहली बार एडिट कर रहे होगे तो वो ऐसा कुछ आएगा। ठीक है, और उसके बाद फिर जब इस पे होवर करोगे तो ये राइट साइड में एक ये रेंच दिखेगा।
जी।
ठीक है, उस पर क्लिक करोगे, इस पे जैसे ही क्लिक करोगे तो ये बटन हमें सारे दिखने लगेंगे।
जी।
ठीक, तो अब हमें जो नहीं चाहिए था वो हमें नहीं चाहिए था न्यू कॉन्टैक्ट, तो हम पकड़ के ऊपर इसको डाल देंगे यहाँ पे।
हम्म,
ठीक, हमें नहीं चाहिए था न्यू लीड, वो भी हटा देंगे।
जी।
नहीं चाहिए हमें न्यू अपॉर्चुनिटी, वो भी हटा दिया। और हमें कौन सा नहीं चाहिए था, न्यू केस भी नहीं चाहिए था, ये भी हटा दिया। ठीक है, और भी कई सारे बटन्स हैं, कुछ बटन्स यहाँ पे लगे हुए हैं बट वहाँ दिख नहीं रहे हैं।
जी।
ठीक है, वो नहीं दिख रहे हैं, लगे हुए हैं, और कुछ यहाँ पे लगे हुए हैं, कहाँ दिखेंगे वो हम धीरे धीरे बात करेंगे, बट अभी हमें जो नहीं चाहिए था वो हमने हटा दिया। ठीक है, ये सारे बटन हमने हटा दिए। अब अगर हम यहाँ पे आए, इस पे आए और इस पे रिफ्रेश करें तो यहाँ पे देखोगे कि वो बटन हट गए। अब यहाँ पे आया एडिट, क्लोन, प्रिंटेबल व्यू और submit for approval, change owner, sharing hierarchy, delete और शेयरिंग, ये सारे यहाँ पे आ रहे हैं।
जी।
मतलब हमारा जो बटन का कंट्रोल है वो यहाँ से होता है, इसमें से लाइटनिंग के लिए।
जी।
ठीक है, जो क्लासिक के लिए होता है वो यहाँ से होता है, बटन से।
ओके। हम्म, जी।
ठीक है, तो लाइटनिंग का यहाँ से होता है। ठीक, ये जो बटन्स हैं ये होते हैं हमारे जो है स्टैंडर्ड बटन्स, इनको हम नहीं हटा सकते। जो हम यहाँ से जो बटन्स ऐड करते हैं वो यहाँ पे ऐड होती है कस्टम बटन्स में। ठीक है, यहाँ से अगर मुझे कुछ ऐड करना हो तो ये कस्टम, अगर कस्टम बटन होगी तो कस्टम के अंदर ऐड होगी ये जो कस्टम बटन सेक्शन है, और ये क्लासिक में दिखता है। ठीक है,
जी।
हम्म, ये था हमारा बटन्स वाला पार्ट। अगर हम इस पे जाएं वापस रिलेटेड में, तो हमारे पास कोई रिलेटेड नहीं है, रिलेटेड लिस्ट नहीं है, मतलब कि इस एम्प्लॉय से रिलेटेड इस एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट के चाइल्ड ऑब्जेक्ट नहीं है, इसलिए यहाँ पे रिलेटेड में कुछ नहीं आ रहा। ठीक है, बट अगर हम बात करें लेआउट पे जाएं और रिलेटेड लिस्ट की बात करें तो यहाँ पे कुछ स्टैंडर्ड, हर एक ऑब्जेक्ट के लिए स्टैंडर्ड रिलेटेड लिस्ट होता है।
जी।
ठीक है, जैसे कि होता है फाइल्स, जिसके अंदर हम फाइल अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो अब लेट्स से कि इस, इस रिलेटेड लिस्ट में तुम्हें फाइल्स दिखानी है। ठीक है, तो फाइल्स दिखाने के लिए क्या होगा कि यहाँ पे जाके तुम्हें फाइल्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे रिलेटेड लिस्ट के सेक्शन में। ठीक है, जब इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो ये फाइल अपने आप आ गई।
जी।
अब ये स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड रिलेटेड लिस्ट है तो हम इसको कुछ चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, इसी तरह लेट्स से कि अप्रूवल हिस्ट्री है तो वो भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, जहां पे भी चाहो, जिस जगह पे चाहो उस जगह कर सकते हो।
जी।
ठीक है, अब इस पे क्लिक करोगे तो हाँ, अप्रूवल हिस्ट्री में अब ये देख रहे हो ना, field date, status, assigned to, actual approver, comments.
जी। हाँ जी।
अगर इसमें एडिशनल कॉलम ऐड करना हो या इससे ये इनको ही हटाना हो तो ये जो रेंच आइकॉन है इस पे क्लिक करोगे प्रॉपर्टीज पे, और यहाँ जो भी चाहिए होगा, जैसे कि असाइंड टू फर्स्ट नेम, उसको सेलेक्ट किया और ऐड पे क्लिक किया तो वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ठीक है, या फिर इसमें से कोई एक रिमूव करना है तो उसको सेलेक्ट किया और उसको यहाँ से रिमूव कर दिया।
जी।
ठीक, तो वो रिमूव हो जाएगा। तो बेसिकली ऐसे हमारा फील्ड्स हैं उसमें, आ, ये अभी ये स्टैंडर्ड था तो इसमें हमने स्टैंडर्ड दिखा दिया, कस्टम वाले पे भी बात करेंगे, बट ये हमारा रिलेटेड लिस्ट ऐसे होता है।
जी।
ठीक है, और इसको हमने क्विक सेव कर दिया।
जी।
अब ये कह रहा है कि use related list customization, will say yes. जब इसको यस करेंगे, अब, अब इसको सेव कर देते हैं क्योंकि अब हम इसके आगे इस पेज लेआउट पे काम नहीं करने वाले। ठीक है, ये हमारा पेज लेआउट बन गया। अब अगर हम इस पे आए वापस, इसको रिफ्रेश करें तो यहाँ पे देखोगे ये हमारा नॉर्मल जो पेज लेआउट हमारे पास है, और हम रिलेटेड लिस्ट में जाएं तो यहाँ पे हमें अब दिखने लगा फाइल्स और अप्रूवल हिस्ट्री।
हाँ जी। जी।
ठीक है, अब इन दोनों में कोई रिकॉर्ड नहीं है इसलिए यहाँ पे कोई रिकॉर्ड नहीं दिख रहा। अब यहाँ पे चाहो तो ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो कुछ भी। ठीक है, यहाँ पे चाहो तो ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो।
जी।
ठीक है, हम्म
हम्म। भैया एक क्वेश्चन था।
हम्म
आप बोल रहे थे कि स्टार्टिंग में कि अगर हमारे पास अलग काफी सारे पेज लेआउट हैं तो हम नया पेज लेआउट बनाएंगे।
रिकॉर्ड टाइप्स हैं तो हमारे पास कई सारे रिकॉर्ड टाइप है, तो हर एक रिकॉर्ड टाइप के लिए अपना अलग पेज लेआउट बनता है, और वो क्यों बनता है वो हम बाद में बात करेंगे जब हम रिकॉर्ड टाइप्स की बात कर रहे होंगे।
हर एक। जी जी भैया।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा इस नॉर्मल पेज लेआउट की बात। ठीक है, अब अगर हम स्टैंडर्ड अकाउंट की बात करें, स्टैंडर्ड अकाउंट्स की बात करें यहाँ पे चल के, तो जब हम कोई भी अकाउंट खोलते हैं तो अगर यहाँ पे देखो तो ये, ये कुछ फील्ड्स यहाँ पे दिख रहे हैं,
हाँ जी।
ये कुछ फील्ड्स दिख रहे हैं ना, मतलब, अ, टाइप हो गया, फोन हो गया, वेबसाइट हो गया, ओनर, ये सारी फील्ड दिख रहे हैं।
जी।
ठीक, और अगर हम को-, किसी कॉन्टैक्ट पे जाएं तो वहाँ पे मतलब उनके खुद के कुछ फील्ड दिख रहे हैं, और डिटेल पे जाएं और अकाउंट पे होवर करें तो वो वही फील्ड यहाँ पे भी दिख रहे हैं, name, type, phone, website, account owner, account, जो भी वहां दिख रहे थे वही यहाँ पे भी दिख रहे हैं।
हम्म, हम्म,
है ना, दिख रहे हैं ना यहाँ पे वही फील्ड।
हाँ जी। हम्म।
तो ये यहाँ पे फील्ड कैसे दिखती है, यहाँ पे हमारी फील्ड कैसे दिखेंगी, वो होता है, उसका कॉन्सेप्ट होता है कॉम्पैक्ट पेज लेआउट करके। कॉम्पैक्ट लेआउट कह दो या कॉम्पैक्ट पेज लेआउट कह दो। ये बेसिकली फील्ड्स दिखाता है। ये जो है इस, इसको जो बोलते हैं, इसको बोलते हैं हाईलाइट पैनल।
जी।
यहाँ पे हम बहुत ही इंपॉर्टेंट फील्ड्स दिखाते हैं जो हमारी इंपॉर्टेंट होती हैं, जिससे कि कोई भी यूजर है उसको तुरंत वही फील्ड्स दिखे जो उसे दिखनी चाहिए। ठीक है, तो वो हाईलाइट हाईलाइट पैनल में जो है तुरंत आ जाती हैं।
जी।
ठीक है, हाईलाइट पैनल में। और ये होता किससे है, कॉम्पैक्ट लेआउट के थ्रू। तो अगर हमें कोई भी फील्ड वहाँ ऊपर हाईलाइट पैनल में ऐड करनी है तो वो होगी कॉम्पैक्ट लेआउट के थ्रू।
जी।
ठीक है, तो वो होगी कॉम्पैक्ट लेआउट के थ्रू। तो अब बनेगा कैसे, लेट से अब हम बात करते हैं कंपनी की। कोई भी एक कंपनी ओपन की हमने, इसके हाईलाइट पैनल की बात करते हैं। ठीक है, लेट से कि यहाँ पे हमें नेम तो है ही ऊपर, हमें पेरेंट कंपनी चाहिए, एक्टिव चाहिए, मतलब जो फील्ड है वो चाहिए हमें, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा फील्ड है नहीं। ठीक है, ज़्यादा फील्ड है नहीं, वो चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम कंपनी पे जाएंगे, अगेन ऑब्जेक्ट मैनेजर पे जाके अपना ऑब्जेक्ट जो होगा हमारा उस पे जाएंगे, कंपनी, और फील्ड्स एंड रिलेशनशिप्स में जाएंगे। हम सॉरी नहीं, फील्ड्स एंड रिलेशनशिप्स में नहीं जाएंगे, Page Layouts पे भी नहीं जाएंगे, हम जाएंगे Compact Layouts. ये होता है जो हमारा हाईलाइट पैनल पे काम करता है।
जी।
कॉम्पैक्ट लेआउट एक टाइम पे एक ही एक्टिव हो सकता है, एक टाइम पे एक ही प्राइमरी हो सकता है।
जी। ठीक।
बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जो कॉम्पैक्ट लेआउट होगा, ओनली वन प्राइमरी लेआउट, ठीक है, एक टाइम पे एक ही प्राइमरी लेआउट होगा।
हम्म।
बाय डिफॉल्ट एक होता है सिस्टम डिफॉल्ट करके, इसको हम चेंज नहीं कर सकते। अगर हम इस पे क्लिक करें तो इसको हम चेंज नहीं कर सकते।
जी।
इसमें कौन सी फील्ड दिख रही है, क्या दिख रही है, वो हम चेंज नहीं कर सकते।
हम्म।
ठीक है, तो हमें इसके लिए अपना खुद का बनाना पड़ता है। ठीक, तो हम इस पे जाएंगे back to company, compact layouts और न्यू बनाएंगे। ठीक है, न्यू, न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा जो भी है, लेट से कि हमारा कंपनी का है, तो हम इसमें कह देते हैं कि कंपनी लेआउट, उसका नाम दे दिया हमने कंपनी लेआउट। ठीक, अब ये देखो यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन कौन सी फील्ड चाहिए आपको। ठीक है, और इसमें हम मैक्सिमम दस फील्ड ही ऐड कर सकते हैं। सिलेक्टेड फील्ड्स में, मतलब अवेलेबल फील्ड्स वाले कॉलम से हम सिलेक्टेड फील्ड में मैक्सिमम दस फील्ड ऐड कर सकते हैं।
जी।
ठीक है, वो चीज़ है। और लेट से कि हम ज-, जैसे है इसको एज इट इज यहाँ पे ऐड कर देते हैं सारी फील्ड्स, जो जैसा इधर था हमने सारा सेलेक्ट किया और उसको ऐड कर दिया। कैसे, फिर से एक बार दिखा देता हूँ। ये कुछ ऐसा था, ठीक है, हमने सारे को एक साथ सेलेक्ट किया, सारी फील्ड्स को एक साथ।
जी।
और चाहो तो ऐसे एक फील्ड सेलेक्ट करो, फिर शिफ्ट दबाओ और फिर लास्ट वाली फील्ड सेलेक्ट करो तो सारी सेलेक्ट हो जाएंगी, ठीक है।
हम्म, ठीक।
और फिर ऐड पे क्लिक किया तो वो इधर सेलेक्टेड से ऐड वाले पे आ गया,
जी।
ठीक, ये हो गया।
हाँ जी।
उसके बाद फिर हम इसको सेव कर देंगे तो हमारा लेआउट सेव हो जाएगा, ठीक है, हमारा लेआउट सेव हो जाएगा। अब इस पे क्या है, अब इसमें क्या है कि ये लेआउट सेव तो हो गया बट अभी तक ये लेआउट असाइन नहीं हुआ, एक्टिवेट नहीं किया गया। प्राइमरी लेआउट अभी भी हमारा सिस्टम वाला ही है। अगर वापस जाओगे तो यहाँ पे देखोगे कि प्राइमरी जो है वो सिस्टम वाला ही है, ठीक है। तो जब हमें अपना खुद का बनाना है लेआउट, जो कि हमें उसको प्राइमरी जब तक नहीं बनाएंगे तब तक वो नहीं चलेगा, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो बटन है कॉम्पैक्ट लेआउट असाइनमेंट का, उस पर क्लिक करेंगे और इसको एडिट असाइनमेंट करेंगे और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर देंगे जो हमारा है कंपनी लेआउट।
हाँ जी।
इसको सेलेक्ट करके इसको सेव करेंगे तो वो वापस उसी पेज पे आएगा और दिखा देगा कि हमारा प्राइमरी लेआउट है कंपनी लेआउट। और डबल चेक करने के लिए हम कॉम्पैक्ट लेआउट पे जाएंगे तो यहाँ पे हमें दिख जाएगा कि अब हमारा वाला लेआउट जो है वो प्राइमरी लेआउट है,
जी। जी।
ठीक है, ये हो गया।
हाँ जी।
अब अगर हम बात करें, अब अगर हम बात करें इसकी, तो हम इस पे अगर रिफ्रेश करें अब तो हमें दिख जाएगा कि क्या है, ठीक। तो यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, ये रहा हमारा कॉम्पैक्ट लेआउट, दिख रहा है ना आप क्लियर।
हाँ जी।
लेकिन अगर एक चीज देखो तो यहाँ पे क्या चेकबॉक्स ऊपर दिखा रहा है,
जी। हम्म।
चेकबॉक्स ऊपर दिखा रहा है, कंपनी नेम यहाँ पे दिखा रहा है नीचे, है ना, वो कह रहा कंपनी और फिर कह रहा चेकबॉक्स,
हाँ जी। जी।
ठीक है। तो होता क्या है कि जो हम कॉम्पैक्ट लेआउट पे अगर जाएं वापस, अगर हम कॉम्पैक्ट लेआउट पे जाएं तो अगर इन अभी देखो इंक्लूडेड फील्ड में सबसे ऊपर कौन सी है, इंक्लूडेड फील्ड में सबसे ऊपर कौन सी फील्ड है,
एक्टिव है वही।
एक्टिव है ना।
हाँ जी।
तो ये जो सबसे पहली फील्ड होती है इंक्लूडेड फील्ड या सिलेक्टेड फील्ड में जो सबसे पहले फील्ड होती है वो उसे यहाँ पे दिखाता है, उसे ही यहाँ पे दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले फील्ड होगी उसे ही दिखाएगा यहाँ पे।
जी।
तो हम अगर कंपनी नेम को टॉप में कर दें सेलेक्ट करके और एक्टिव को नीचे रख दें तो अब वो जो है कंपनी नेम को ऊपर दिखाएगा यहाँ पे एक्टिव की जगह, और एक्टिव यहाँ आ जाएगा,
जी।
ठीक।
हम्म, ठीक है।
अब हम इसको यहाँ पे करते हैं और हम ये क्रिएटेड बाय और लास्ट मॉडिफाइड बाय को हटा देते हैं, ओनर रखते हैं इधर ऐसे। ठीक है, हमने किया कि कंपनी नेम, कंट्री, फिर पेरेंट कंपनी, फिर एक्टिव है या नहीं, फिर ओनर।
जी।
मतलब ये जो बटन्स हैं इनसे तुम सेलेक्ट करके अपना डिसाइड कर सकते हो कि कौन सी फील्ड कहाँ जाएगी। अप करोगे तो ऊपर चली जाएगी, डाउन करोगे तो नीचे आ जाएगी।
जी।
ठीक है, और टॉप करोगे तो सबसे टॉप पे चली जाएगी, बॉटम करोगे तो सबसे बॉटम पे। ठीक है, ये चीज है।
जी। जी।
अब इसको हम करते हैं सेव। अब इसको वापस अगर हम रिफ्रेश करें, इसको अगर वापस रिफ्रेश करें तो आप देखोगे कि कंपनी नेम यहाँ पे आ गया। अब क्लियर है, कंपनी नेम यहाँ पे आ गया।
जी।
ठीक, अब यहाँ पे कंट्री कुछ भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे भी देखोगे कंट्री में कुछ नहीं है। Primary company, sorry parent company कौन सी है, एक्टिव, और जो भी उसका ओनर है। ठीक, आप चाहो तो इसका कंट्री दे सकते हो।
जी।
लेट्स से कि हम इसकी कंट्री दे देते हैं इंडिया। इसको सेव करेंगे तो वो यहाँ पे कंट्री दिखाने लगेगा।
हाँ
ठीक, ये होता है हमारा कॉम्पैक्ट Page Layout.
जी।
अब अगर हम, अब अगर हम रिलेटेड में जाएं और हमारे पास है एक, एक एम्प्लॉय, यहाँ पे अगर देखोगे तो एक एम्प्लॉय है।
जी।
ठीक है, बट उस एम्प्लॉय का सिर्फ नेम दिख रहा है रिलेटेड लिस्ट में।
जी।
ठीक है, उसका सिर्फ नेम दिख रहा है, हम वही कर रहे थे, उसका सिर्फ नेम दिख रहा है। तो अगर हम चाहें कि हमें एम्प्लॉय की और भी इंफॉर्मेशन यहाँ रिलेटेड लिस्ट में चाहिए, इससे रिलेटेड में यहाँ चाहिए,
जी।
तो हम कैसे करेंगे, पेज लेआउट वेरी मॉडिफाई करेंगे। एक बार देखते हैं, हम कंपनी पे जाते हैं, पेज लेआउट पे जाते हैं, कंपनी लेआउट पे जाते हैं, क्योंकि हम कंपनी ऑब्जेक्ट के अंदर हैं, उसकी रिलेटेड लिस्ट एम्प्लॉय वाली हमें मॉडिफाई करनी है।
जी।
ठीक है, मतलब कंपनी में के अंदर कोई एम्प्लॉय है, उसकी हमें इंफॉर्मेशन और ऐड करनी है रिलेटेड लिस्ट में।
जी।
तो उसके लिए हम उसी लेआउट पे जाएंगे, और अगर जो भी ये चेंजेस डिटेल वगैरह वाले करने हैं तो वो कर सकते हो। ठीक है, ये सब, और स्क्रॉल करोगे रिलेटेड लिस्ट सेक्शन में, तो यहाँ पे अगर देखो एम्प्लॉय, ये रहा एम्प्लॉयज, इसी रिलेटेड लिस्ट की बात कर रहे हैं हम।
हम्म, जी। ओके।
हम इस पे रेंज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जैसे एम्प्लॉय के बारे में लेट्स से कि हमें एम्प्लॉय का ईमेल चाहिए और एम्प्लॉय का जेंडर चाहिए, हमने कब उसे हायर करा था, और उसका पीएफ परसेंटेज, लेट्स से उसकी सैलरी, उसका पीएफ परसेंटेज और उसकी फाइनल सैलरी, या एक्टिव है या नहीं, एक्टिव है या नहीं। ठीक है, ये हम कर सकते हैं। ठीक, ये एक पार्ट, ये कॉलम्स वाला पार्ट हो गया जिसमें हम अवेलेबल से सिलेक्टेड करेंगे। तो अभी सिर्फ ये और सिर्फ यहाँ पे नेम दिख रहा है। अब जब हम इसको सेव कर देंगे तो हमें ये चीजें भी दिखने लगेंगी। ठीक है,
जी।
यहाँ तक क्लियर है?
हाँ जी।
और नीचे एक सेक्शन और दिखा रहा है बटन्स का।
हाँ जी।
तो अगर इस पे क्लिक करो तो यहाँ पे दो बटन्स आ रही है, न्यू और चेंज ओनर। ठीक है, तो अगर चाहो तो अगर यहाँ से लेट से कि मैंने अनचेक कर दिया दोनों को, न्यू और चेंज ओनर को, अभी यहाँ पे न्यू बटन दिख रहा है।
हाँ जी। हाँ जी।
ठीक है, मैंने यहाँ से अनचेक कर दिया। अब इसको ओके करते हैं और इसको करते हैं सेव, इसको रिफ्रेश करते हैं तो और रिलेटेड में जाओगे तो यहाँ पे बटन गायब हो गया।
हाँ जी।
यहाँ पे बटन बटन गायब हो गया क्योंकि हमने वहां से बटन को अनचेक कर दिया था। ठीक, और दूसरी चीज, रिलेटेड लिस्ट में जो फर्स्ट फोर फील्ड्स होंगी वही दिखाएगा। यहाँ पे अगर देखो तो सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट फोर फील्ड ही दिखा रहा है, जो हमने यहाँ पे लेआउट में ऐड किया था। ये जो हमने लेआउट में ऐड किया है, यहाँ पे हमने कितनी ऐड करी है, सात फील्ड है ना।
हाँ जी। हम्म,
हम्म बट हमें सिर्फ और सिर्फ ये फर्स्ट फोर फील्ड दिख रही हैं, तो यहाँ पे वो फर्स्ट फोर फील्ड ही दिखती हैं।
जी।
और अगर व्यू ऑल पे क्लिक करोगे तो वो फील्ड भी दिख जाएंगी जो एडिशनल एडेड है।
हम्म,
ठीक है,
जी।
ये है। अब अगर हम इस पे जाएं, जेसन फ्रैंक पे जाएं और हमारा जो कंपनी है इस पे होवर करें तो अब हमें वही डिटेल दिख रही है जो हमारे कंपनी के कॉम्पैक्ट लेआउट में एडेड है।
जी। हम्म,
कंपनी के कॉम्पैक्ट लेआउट में जो हमारे पास फील्ड एडेड है वही यहाँ पे दिख रही हैं।
हाँ जी।
और एम्प्लॉय पे कॉम्पैक्ट लेआउट पहले से बना रखा था मैंने, इसलिए वो यहाँ पे एम्प्लॉय का कॉम्पैक्ट लेआउट का यहाँ पे दिखा रहा है। अब अगर हम इसको चेंज कर दें बेस्ड ऑन जो भी हमारा रिक्वायर्ड या नॉट रिक्वायर्ड फील्ड है, इसको अगर हम चेंज कर दें तो वो सारी इंफॉर्मेशन जो भी है वो हमें यहाँ पे दिखने लगेगी। ठीक है, कॉम्पैक्ट लेआउट पे ऊपर जाके देखोगे तो ये सारी इंफॉर्मेशन उसकी अब दिखने लगी।
जी।
ठीक है, तो ये बेसिकली जो है हमारा कॉम्पैक्ट लेआउट का कॉन्सेप्ट होता है।
हाँ जी।
कॉम्पैक्ट लेआउट एक टाइम पे एक ही प्राइमरी होगा और वही यहाँ पे हाईलाइट फील्ड्स को दिखाएगा। ठीक है, कॉम्पैक्ट लेआउट का कॉन्सेप्ट भी क्लियर है।
हाँ जी भैया।
हम्म अब बात करते हैं हम लिस्ट व्यूज की। ठीक है, कि list view क्या होता है।
जी।
तो list view क्या है कि अब जैसे कि हमारे पास रिकॉर्ड्स हैं, अब लेट्स से कि हम जाते हैं अकाउंट्स पे। ठीक है, अकाउंट्स पे जाते हैं और हमारे पास कई सारे रिकॉर्ड हैं। लेट्स से कि अभी हम ऑल अकाउंट्स इस पे हैं, हमारे पास फोर्टीन रिकॉर्ड्स हैं, बट आगे चल के जब हम रियल टाइम प्रोजेक्ट्स में काम करेंगे तो हमारे पास बहुत सारे होंगे, मतलब बहुत सारे, मतलब लाखों में होंगे रिकॉर्ड्स। ठीक है, अब उसमें अगर हमें कोई भी रिकॉर्ड को अ, क्या बोलते हैं, हमें चाहिए कि हमें वही रिकॉर्ड चाहिए, लेट्स से कि हमें वही अकाउंट चाहिए जिसका इंडस्ट्री एजुकेशन है, ठीक है।
हम्म,
या फिर हमें, हम नॉर्मल यहाँ पे कस्टमर पे चलते हैं, ठीक है।
जी।
अभी तो बहुत कम कस्टमर हैं, बट लेट्स से कि हमें वो, वो कस्टमर चाहिए जो आज क्रिएट हुए हों, या फिर हमें वो कस्टमर चाहिए जो इस हफ्ते क्रिएट हुए हैं, या फिर हमें वो कस्टमर चाहिए जो पिछले हफ्ते क्रिएट हुए थे, या फिर पिछले दो महीने में क्रिएट हुए थे, या फिर वो कस्टमर जो इंडिया से रिलेटेड हैं, वो कस्टमर जिनका क्या कहते हैं जो भी जिन्होंने ऑर्डर खरीदा है या जो भी उनका अमाउंट है वो दस हजार डॉलर से ऊपर है।
जी।
मतलब हमें बेसिकली कई तरह की इंफॉर्मेशन एक ही ऑब्जेक्ट में चाहिए, ठीक है।
जी।
हमें कई तरह की इंफॉर्मेशन एक ही ऑब्जेक्ट में चाहिए कि हम कौन से, हमें मतलब कई तरह के बनाने हैं, ठीक है। अब कई तरह के मतलब व्यूज हो गए बेसिकली वो, है ना, वो कई तरह के व्यू हो गए कि मतलब मुझे आज का रिकॉर्ड, जितने भी रिकॉर्ड क्रिएटेड हुए हैं आज के चाहिए, मुझे पिछले हफ्ते जो क्रिएट हुए थे उनका चाहिए, या फिर इस हफ्ते जो इतने क्रिएट हुए हैं उसका चाहिए। तो हो क्या रहा है कि हम यहाँ पे व्यू बना रहे हैं, अलग अलग व्यू बना रहे हैं, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि अब कोई कंपनी है वो अलग अलग देशों में काम करती है, कोई इंडिया में है, कोई यूएसए में है, कोई कनाडा में है, कोई यूके में है, ठीक।
जी। हम्म,
तो अब हर एक जगह के एम्प्लॉयज अलग होंगे, उनका टाइम जोन अलग होगा सबका।
जी।
तो ये भी हो सकता है ना कि हम कह दें कि हमें जैसे कि हमारा कस्टमर्स है तो हम कह दें कि हमें वो सारे कस्टमर्स चाहिए जिनकी कंट्री इंडिया है,
हाँ जी।
या फिर हमें वो सारे कस्टमर्स चाहिए जिनकी जो है क्या बोलते हैं हमारा, जिनका हाँ कंट्री इंडिया है, वो हमें सारे कस्टमर चाहिए जिनका कंट्री यूके है। मतलब यूके वाले अपना list view यूज करेंगे, हम अपना यूज करेंगे, यूएस वाले अपना यूज करेंगे, कनाडा वाले अपना यूज करेंगे। तो वो बेसिकली एक एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि हम अलग अलग व्यू बना रहे हैं अलग अलग यूजर के हिसाब से, ठीक है। अलग अलग यूजर को एबिलिटी दे रहे हैं कि आप अपने हिसाब से रिकॉर्ड्स को फिल्टर कर लो, और फिल्टर करके आप जो भी आपका रिलेटेड जो भी आपका रिकॉर्ड आएगा आप list view में देख सकते हो, ठीक है।
जी।
तो किसी भी अगर ऑब्जेक्ट में जाओगे जिसका टैब बना होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल जो list view काम करता है वो टैब में ही काम करता है, अगर टैब बना होगा तो ही list view काम करेगा, ठीक है।
ओके।
अब हम जैसे यहाँ बात करते हैं कस्टमर्स की, हम यहाँ कस्टमर्स पे हैं, तो ये ये जो कस्टमर्स पे गए तो ये जो रिसेंटली व्यूड है ये भी एक, इसको हम list view बोलते हैं। इस पर ड्रॉप डाउन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे नाम भी आ रहा है इसका लिस्ट व्यूज का, ये बोल रहा है कि ये लिस्ट व्यूज है, ठीक।
जी। जी।
और इसमें अभी दो हैं, ऑल, ऑल में मतलब सारे कस्टमर्स दिखा देगा, और रिसेंटली व्यूड में ये वो वाले दिखाएगा जो आपने ओपन करे हैं, किसी और ने नहीं, आपके यूजर ने जो ओपन करा है,
हम्म, जी।
ठीक है। अब लेट से अभी तो वैसे हमारे पास ज्यादा कस्टमर्स है नहीं, बट अगर हम ऑल पे ही जाएं, ठीक है, ऑल पे ही जाएं तो यहाँ पे अगर देखो तो यहाँ पे सिर्फ नेम आ रहा है,
हम्म। हाँ जी।
हमें कस्टमर की और इंफॉर्मेशन नहीं दिख रही है, कुछ भी इंफॉर्मेशन, कुछ और देखना हो तो हमें क्लिक करके वहां पे जाना पड़ेगा।
जी।
ठीक, तो अगर हम चाहते हैं कि हमें कस्टमर की इंफॉर्मेशन कुछ यहीं पे दिख जाए तो उसके लिए हम पहले उस list view पे जाएंगे जिस list view पे हम चाहते हैं।
हम्म,
Recently recently viewed list view को मॉडिफाई नहीं किया जा सकता, वो ऐसे ही रहेगी, ठीक है, वो ऐसे ही रहेगी। लेकिन हम अपनी कस्टम जो होंगी या स्टैंडर्ड जो ऑल है उसको हम मॉडिफाई कर सकते हैं। तो जैसे हम ऑल पे गए और हमने यहाँ पे हमें चाहिए कि हमें और भी इंफॉर्मेशन चाहिए कस्टमर के बारे में, तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा गियर आइकॉन है list view कंट्रोल्स, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है select fields to display,
जी। hmm.
select fields to display.
जी।
तो हम इसको करेंगे सेलेक्ट फील्ड्स टू डिस्प्ले को। अब हमें जो भी चाहिए, लेट से कि हमें कंट्री चाहिए कस्टमर की, उसके बाद हमें उसका स्टेट चाहिए, आई थिंक उससे ज्यादा कोई फील्ड है भी नहीं इसमें, ठीक है, या फिर किस किसने क्रिएट किया, लेट्स से ये चार फील्ड चाहिए, कस्टमर आईडी भी है, कस्टमर आईडी भी है, ठीक है, ये चाहिए हमको।
हम्म।
तो हम ये सेलेक्ट करेंगे फ्रॉम अवेलेबल टू विजिबल और इसको सेव कर देंगे।
जी।
और जब हम सेव करेंगे तो यहाँ पे देखोगे आप, यहाँ पे अगर आप देखो तो वो इंफॉर्मेशन जो हमने ऐड करी है फॉर फॉर एनी कस्टमर वो यहाँ पे दिख रही है। अब मुझे सारे कस्टमर्स की इंफॉर्मेशन चाहिए, उसका कस्टमर आईडी क्या है, कंट्री क्या है, स्टेट क्या है, तो मुझे यहाँ पे दिख जाएगा, जितने भी होंगे वो यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है,
जी। जी। जी।
ये है। दूसरा ये कि अगर हम बात करते हैं कि हमें वो सारे कस्टमर्स चाहिए जिनका कंट्री इंडिया है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अगेन फिर से वही list view कंट्रोल पे जाएंगे और हम नया list view बनाएंगे क्योंकि हमको नया चाहिए, ठीक है, पहले से नहीं है, तो हम नया कहेंगे और इसमें लेट से हम कह देते हैं कि इंडिया कस्टमर्स, इसको नाम दे देते हैं, ठीक।
हम्म। जी। हम्म।
और फिर यहाँ पे कह रहा who can see this list view, तो अगर एज एडमिन आप बना रहे हो तो आप मोस्टली यूज करोगे share list view with the group of users, but अभी के लिए हम इसको ऑल यूजर्स कैन सी करके सेव कर देंगे अभी के लिए, ठीक है, ज्यादा हम सिक्योरिटी पे नहीं जाएंगे, अभी के लिए हम सिर्फ इसी पे जाएंगे, ठीक है।
जी। जी।
एंड देन उसके बाद हम इसको सेव कर देंगे। तो यहाँ पे फिर से वही सेम कुछ फील्ड्स ही दिख रही हैं, ठीक है।
हाँ जी।
एक ही फील्ड, कुछ क्या एक ही फील्ड दिख रही है जो कि नेम है।
हाँ जी।
ठीक है, अब अभी इस पे हम बाद में वापस आते हैं क्योंकि वो तो हमें पता है कि कैसे सही होगा। हम अगर इसकी बात करें तो ये जो फिल्टर्स वाला है, बाय डिफॉल्ट जब आप नया कोई list view बनाते हो तो एक जो फिल्टर्स वाला है वो अपने आप पॉपुलेट हो जाता है यहाँ पे। ठीक है, तो अब यहाँ पे अगर देखोगे फिल्टर बाय ओनर और इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं। ये कह रहा है कि ऑल कस्टमर्स या फिर माई कस्टमर्स या फिर फिल्टर बाय स्कोप या फिर क्यू ओन्ड कस्टमर्स। ठीक है, तो अगर माई कस्टमर सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे वही रिकॉर्ड दिखेंगे जिनका ओनर वो यूजर होगा जो लॉगिन होगा। अभी मैं लॉगिन हूँ तो यहाँ पे मेरे कस्टमर दिखेंगे, कल को कोई दूसरा लॉगिन होगा तो उसके कस्टमर दिखेंगे। मतलब माई कस्टमर मतलब कि फिल्टर कर देना रिकॉर्ड्स को जो यूजर लॉगिन है उनके बेस पे। ठीक है,
हाँ जी।
इतना समझ में आ रहा है?
जी भैया।
ठीक है, तो मोस्टली माई कस्टमर्स ही होता है, बट अभी के लिए हम इसको ऑल कस्टमर्स करेंगे, बट माई कस्टमर्स वाला हमने कॉन्सेप्ट देख लिया कि क्या है।
हम्म,
ठीक है, उसके बाद हम ऑल कस्टमर सेलेक्ट करके डन कर देंगे।
जी।
अब हमें क्या चाहिए कि वो कस्टमर जिसकी कंट्री इंडिया हो। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये जो ऐड फिल्टर दिख रहा है यहाँ पे, तो इस ऐड फिल्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कौन सी फील्ड, यहाँ पे सारी फील्ड दिख जाएंगी आपको।
हाँ जी। हाँ जी।
तो हमारी फील्ड है कंट्री, तो हमने सेलेक्ट किया कंट्री इक्वल्स, जो हमारा ऑप्शन है वो है इंडिया, इंडिया।
जी।
ठीक है, और एक हमने सेलेक्ट कर लिया और डन किया, तो यहाँ पे दिखाएगा कंट्री इक्वल्स इंडिया।
जी।
उसके बाद अगर और ऐड करना हो तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो, ऐड फिल्टर करके जितने भी चाहो ऐड कर सकते हो।
हम्म।
ठीक, और इसको सेव कर दो।
हम्म, जी।
तो जब इसको सेव करोगे तो अब यहाँ पे सिर्फ वही कस्टमर दिख रहा है जिसकी कंट्री इंडिया है।
हाँ जी।
ठीक है, वही दिख रहा है। बाकी उसके बाद इस फिल्टर पे फिर से क्लिक करोगे तो फिल्टर वाला ऑप्शन हट जाएगा। फिर से अगर फ्यूचर में कोई फिल्टर ऐड करना है तो फिर से इस पे क्लिक करोगे तो फिल्टर वाला ऑप्शन आ जाएगा।
ठीक।
ठीक है, अब सेम वही चीज यहाँ पे जाके क्लिक करके सेलेक्ट फील्ड्स टू डिस्प्ले, जो भी फील्ड दिखानी है वो दिखा दो, जो जो फील्ड दिखानी है ऐड करके इसको सेव कर दो, तो वहां पे उसको फील्ड दिख जाएगी
हम्म, हम्म,
और सारी फील्ड्स आ गई। ठीक है, ये हो गया।
जी।
अब लेट्स से कि ये तो हो गया एक list view, एक रिक्वायरमेंट थी। दूसरी रिक्वायरमेंट ये थी कि मुझे वो सारे रिकॉर्ड चाहिए जो इस हफ्ते क्रिएट हुए हैं।
हम्म।
ठीक है, इस हफ्ते क्रिएट हुए हैं या फिर पिछले हफ्ते क्रिएट हुए हैं या आज क्रिएट हुए हैं या फिर कल क्रिएट हुए हैं। ठीक है,
हम्म,
तो उसके लिए अगेन नया list view बनाना पड़ेगा, है ना।
हाँ जी।
तो जैसे कि ये एग्जिस्टिंग list view है जिसमें पहले से कॉलम्स एडेड हैं, और चाहते हो कि इसी list view को क्लोन कर लो,
जी। हाँ जी।
तो इस पे क्लिक करोगे कंट्रोल्स पे और इस बारी क्लोन करोगे, न्यू की जगह क्लोन करोगे, ठीक है, क्लोन करोगे और यहाँ पे उसका नाम दोगे, लेट्स लेट्स से कि हमने कह दिया न्यू दिस वीक, जो भी रिकॉर्ड इस हफ्ते क्रिएट हुए हैं, ठीक है, ऑल यूजर्स कैन सी, ठीक है, सेव किया इसको और वो अपने आप वापस फिल्टर में आ जाएगा, और जिसमें ये पहले से फिल्टर एडेड है क्योंकि हमने क्लोन किया है उसको, तो उसका फिल्टर यहाँ पे हमें मिल जाएगा, ठीक है, उसका फिल्टर मिल जाएगा ना।
जी। जी भैया।
तो हम इसको हटा देंगे क्योंकि ये फिल्टर हमें नहीं चाहिए, और इसको सेव करेंगे तो हमें अभी फिलहाल हमें सारे रिकॉर्ड दिख गए।
जी।
लेकिन हमें वो सारे रिकॉर्ड चाहिए जो इस हफ्ते क्रिएट हुए हों, दिस वीक,
हाँ जी।
ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ऐड पे क्लिक करेंगे। अब क्रिएट हुए हों किस हफ्ते, इस हफ्ते, मतलब कि क्रिएटेड डेट पे फिल्टर होगा, क्योंकि हमें कैसे पता चलेगा कि इस हफ्ते कौन से क्रिएट हुए हैं, जिनका क्रिएटेड डेट इस हफ्ते का होगा, है ना।
जी।
तो हम फील्ड सेलेक्ट करेंगे क्रिएटेड डेट इक्वल्स। अब यहाँ पे हमें कैसे पता चलेगा कि ये हमें इस हफ्ते, क्योंकि इस हफ्ते मतलब कि अगर मैं इस <clears throat> list view की बात करूं तो अभी हम अक्टूबर में हैं, कल से नवंबर शुरू हो जाएगा और अक्टूबर और नवंबर के बीच का जो डेट होगा वो आना चाहिए यहाँ पे, है ना।
जी।
फिर नेक्स्ट वीक जाएंगे तो डेट रेंज चेंज हो जाएगी,
हाँ जी।
तो वो डायनेमिक कैसे होगा, ठीक है। उसके लिए हमारे पास रिलेटिव डेट फिल्टर्स होते हैं। हमने पहले भी शायद बात किया हुआ कि हमारे पास होता है relative date filters in Salesforce, ठीक है।
जी।
तो अगर हम रिलेटिव डेट फिल्टर्स की बात करें तो इस पे दिखाता है वो रिलेटिवली वो उसको चेंज करता रहता है टाइम टू टाइम अपने हिसाब से।
हम्म,
तो ये जो लिंक है इस पे हम बात करें तो यहाँ पे दिया हुआ है, सारे रिलेटिव डेट फिल्टर्स दे रखे हैं उसने।
जी।
यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे दे रखा है यस्टरडे मतलब कल के लिए, टू डे मतलब आज के लिए, टुमारो मतलब आने वाले कल के लिए, last week, this week, next week. तो हमें कौन सा चाहिए,
दिस वीक भी।
हमें दिस वीक चाहिए, तो हम इसको यहाँ पे जाके दिस वीक लिख देंगे एज इट इज और इसको डन करेंगे एंड देन सेव। तो अब इस हफ्ते हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं था इसलिए नहीं आया कोई भी। अगर हम न्यू पे क्लिक करें और कोई भी कस्टमर्स इसमें लेट्स से कि जॉन डेकॉन जो भी है, ठीक है, ठीक, इसको सेव किया।
जी।
अब ये क्रिएट तो हो गया ये कस्टमर, ठीक है, ये कस्टमर क्रिएट हो गया, कस्टमर इनवॉइस जो भी है इस पे वापस जाओगे और चेंज करोगे न्यू दिस वीक पे, तो अब यहाँ पे एक दिख रहा है, एक दिख रहा है ना।
हाँ जी। हाँ जी।
तो ये हमारा डेट वाला हो गया। अब जैसे अगर हम हमें चाहिए कि हमें न्यू लास्ट वीक की चाहिए, ठीक है, तो इसको क्लोन कर सकते हो, इसी को क्लोन कर लो, क्लोन, और इसको कह दो न्यू लास्ट वीक, मतलब पिछले वीक जो चाहिए थे उनको सेव करो, फिल्टर चेंज कर दो, अब दिस वीक की जगह लास्ट वीक कर दो।
हम्म। हम्म। हाँ जी।
तो यहाँ पे जो भी है यहाँ पे लास्ट वीक के दिख जाएंगे, लास्ट वीक भी नहीं है क्योंकि लास्ट वीक भी हमने क्रिएट नहीं किया कोई, ठीक है। सिमिलरली अगर तुमको चाहिए टू डेज क्रिएटेड या फिर न्यू टू डे या फिर जो भी है टू डेज रिकॉर्ड्स जो भी है,
हम्म। हम्म।
तो इसको अगेन फिर से क्लोन कर लो और इसमें कह दो कि लास्ट वीक ये नहीं है, इसको कह सकते हो कि न्यू, या फिर ऐसे कहते हो कि टू डेज कस्टमर्स, ठीक है, जो भी है वो उसको दे दो एंड then इसको सेव कर दो। फिल्टर में अगेन क्रिएटेड डेट इक्वल की जगह लास्ट वीक की जगह टू डे कर दो और इसको सेव कर दो।
जी।
तो यहाँ पे देखोगे कि टू डे वाले में भी आज एक आ रहा है, ठीक है।
हाँ जी। हम्म,
अब एक चीज है कि अगर इस पे क्लिक करो तो जब भी टैब में वापस जाते हो तो रिसेंटली व्यूड में ही लेके चला जाता है आपको, है ना।
हाँ जी। हम्म,
तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि जितनी बार भी आप इस कस्टमर्स टैब में जाओ, आप जो है न्यू दिस वीक वाले list view में जाओ, ठीक है, न्यू दिस वाले list view में जाओ, तो आप क्या करोगे, उस list view में जाओगे और ये जो पिन वाला बटन है इसको क्लिक कर दोगे, तो ये पिन हो गया अब, ठीक है।
जी। हम्म। ओ। हम्म।
अब कंपनीज पे जाओ, वापस चले जाओ, फिर से कस्टमर्स पे जाओगे तो वापस उसी में आओगे क्योंकि वो पिन हो चुका है, ये पिन हो चुका है, तो अब ये यहीं पे रहेगा।
जी ठीक।
अगर इसको अनपिन करना है तो दूसरा list view पिन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये पिन वाला कॉन्सेप्ट आता है इसमें, ठीक। और दूसरी चीज इसमें क्रिएटेड डेट भी ऐड कर सकते हो, जिससे पता चले कि इस वीक, क्योंकि ये न्यू दिस वीक है ना, तो इसमें पता तो चले कौन से दिन क्रिएट हुआ है, तो उसको क्रिएटेड डेट भी, वो कस्टमर का रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से फील्ड यहाँ पे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे दिखा रहा है कब क्रिएट हुआ, ठीक।
जी। हम्म।
एक इंपॉर्टेंट चीज है कि list view में अगर फिल्टर लगाना चाह रहे हो, इसमें जैसे फिल्टर लगाया, ठीक है, तो अगर इसमें फिल्टर लगाना चाह रहे हो तो फिल्टर सिर्फ और सिर्फ इसी ऑब्जेक्ट की फील्ड का लगेगा।
हम्म।
अगर इसका कोई रिलेटेड ऑब्जेक्ट है, जैसे कि हम अगर बात करें एम्प्लॉयज की, एम्प्लॉयज में हमारे पास कोई भी list view है, अगर हम इसके फिल्टर की बात करें तो इसमें जो फिल्टर लगेगा वो सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉय ऑब्जेक्ट की फील्ड से ही लग सकता है।
हम्म। हम्म।
एम्प्लॉय से रिलेटेड कंपनी है उसकी फील्ड पे फिल्टर नहीं लगेगा।
ओके। हम्म,
सिर्फ और सिर्फ उसी ऑब्जेक्ट की फील्ड के लिए हमें फिल्टर लगा सकते हैं, उससे हम आगे नहीं लगा सकते। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें ध्यान में रखना चाहिए।
जी।
अगर कल को हमें कोई रिक्वायरमेंट आती है कि हमें वो क्या बोलते हैं उसको, फिल्टर लगाना है पेरेंट ऑब्जेक्ट के बेस पे।
हम्म।
अगर हमें पेरेंट ऑब्जेक्ट के बेस पे फिल्टर लगाना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक formula field, cross object formula field बनाएंगे जो कि पेरेंट ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन के यहाँ लेके आएगा।
जी। हाँ जी।
उसके बाद अब वो फील्ड यहाँ पे हमारे पेरेंट चाइल्ड ऑब्जेक्ट पे बन गई, उस फील्ड का यूज करके हम फिर फिल्टर लगाएंगे।
ओके। हम्म,
उस फील्ड का यूज करके हम फिल्टर लगाएंगे।
जी।
कि बेसिकली फिल्टर जो होगा वो हमेशा चाइल्ड ऑब्जेक्ट की फील्ड पे ही होगा, उससे इधर उधर नहीं हो सकता।
जी।
ठीक है।
हाँ जी।
हम्म। और बाकी list view में क्या है कि अगर हम चाहें तो इसका व्यू चेंज कर सकते हैं। अभी ऐसे टेबल फॉर्मेट में आ रहा है, है ना।
हाँ जी।
अभी चाहें तो हम ये जो ड्रॉप डाउन है, ये कंट्रोल के बगल में एक टेबल सा कुछ दिख रहा है छोटा सा, इस पे अगर क्लिक करें तो हमारे पास कई सारे ऑप्शन आते हैं।
हाँ जी।
कैनबैन व्यू करके आता है, एक स्प्लिट व्यू करके आता है।
जी।
तो अगर हम स्प्लिट व्यू सिलेक्ट करें तो वो ऐसा आएगा, इधर आएगा, जैसे कि एबीसी पे क्लिक करोगे तो उसका डिटेल यहीं दिख जाएगा।
ओ।
मतलब side by side list view आएगा, उसका डिटेल भी यहाँ पे दिख जाएगा।
जी।
किसी दूसरे पे क्लिक करोगे उसका डिटेल यहाँ दिख जाएगा।
जी।
तीसरे पे क्लिक करोगे उसका डिटेल यहाँ पे दिख जाएगा। तो मोस्टली अगर आजकल ज्यादातर लोग इससे स्प्लिट व्यू को ही यूज करते हैं, जिससे कि साइड में उनको डिटेल्स दिख जाती हैं। ठीक है, और लेफ्ट साइड में डिटेल्स, राइट साइड में उस रिकॉर्ड की डिटेल्स जिस पे भी क्लिक किया उन्होंने।
जी।
ठीक है, ये चीज होती है।
जी।
अब चेंज करना चाहो तो कस्टमर्स का भी चेंज कर सकते हो, list view पे जाके इसको चेक किया और यहाँ पे आ गया, चेंज कर सकते हो यहाँ पे जो भी है, लेट से कि ऑल यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो उसके बारे में यहाँ पे दिख जाएगा।
हम्म, जी।
ठीक है, ये होता है। एक जो list view होता है वो होता है, अब जैसे इसको चेंज करना है वापस तो फिर से ये दिख रहा है list view रिफ्रेश के जस्ट बगल में, इस पे क्लिक करके चेंज कर सकते हो।
हाँ जी। जी। जी।
ठीक है, और एक होता है कैनबैन व्यू।
जी।
ठीक है, कैनबैन व्यू होता है वो भी इंपॉर्टेंट होता है इन टर्म्स ऑफ अगर हम बात करें कि लेट्स से कि हम एम्प्लॉयज की ही बात करते हैं। ठीक है, यहाँ पे है एम्प्लॉयज का कंट्री है कुछ।
हम्म।
अभी क्या है यहाँ पे हम एक टाइम पे एक ही, मतलब अगर हम list view बनाते हैं कि मुझे इंडिया का चाहिए तो मैंने इंडिया का देख लिया, मुझे अ, अगर यूएस का चाहिए तो यूएस, मतलब जितने भी कंट्री का मुझे चाहिए यहाँ पे मुझे बनाना पड़ेगा उन सबका list view, और सबका अलग अलग दिखेगा,
हाँ जी।
है ना, सबका अलग अलग दिखेगा।
हम्म,
कैनबैन व्यू क्या कहता है कि अगर आपको, आपके पास कोई एक पिक लिस्ट फील्ड है या कुछ है, कोई भी एक फील्ड है जिसपे आपके पास मल्टीपल वैल्यूज हैं और आप उस मल्टीपल वैल्यूज के हिसाब से आप देखना चाहते हो कि एक वैल्यू के कितने रिकॉर्ड हैं, एक वैल्यू के कितने हैं, दूसरे के कितने हैं, तीसरे के कितने हैं, तो वो आप कैनबैन व्यू के थ्रू कर सकते हो।
हम्म, ओ। हम्म,
और कैसे, जैसे कि लेट से कि हम कैनबैन व्यू पे जाते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे पूछेगा समराइज्ड बाय, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैनबैन सेटिंग्स में हमें सम करना पड़ता है। तो लेट्स से कि हमें कंट्री वाइज एम्प्लॉयज की सैलरी देखनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम फाइनल सैलरी, यहाँ पे सिर्फ नंबर्स आएंगे, इस पे फाइनल सैलरी सेलेक्ट किया, ग्रुप बाय, अभी इस पे टेंशन मत लो, यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लो बस, ग्रुप बाय कंट्री, और इसको सेव कर लो। तो यहाँ पे हमारे पास ये कैनबन व्यू ऐसे दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे कि नन, मतलब जिसकी कोई कंट्री नहीं उसका एक एम्प्लॉय है जिसका कोई भी पैसा नहीं है। अगर इधर स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करते जाएंगे तो सारी कंट्रीज का यहाँ पे दिखाएगा, जितनी भी पिक लिस्ट वैल्यू है सबका दिखाएगा, ठीक है। तो हमारे पास क्या एम्प्लॉय नहीं है क्या?
इंडिया में भी है।
अच्छा ये रहा, हाँ।
हम्म,
तो यहाँ पे देखोगे तो ये कह रहा है कि इतने सारे हमारे एम्प्लॉय हैं जिनका कंट्री इंडिया, इन सारे एम्प्लॉयज को मिला के हम इतना सैलरी देते हैं,
जी।
फाइनल सैलरी इतनी देते हैं, ठीक है।
हम्म,
इसीलिए सबका समराइज किया हमने फाइनल सैलरी और वो यहाँ पे आ गई, ठीक। अब इसका एक बेनिफिट ये होता है कि लेट्स से कि अगर इस एम्प्लॉय को चेंज, इस एम्प्लॉय की कंट्री चेंज करनी है, इसको ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो, दूसरी जगह कंट्री चेंज हो जाएगी अगर कोई रिक्वायर्ड फील्ड मिसिंग नहीं है। हमारे केस में है तो इसलिए इसने पॉपुलेट कर दिया कि वो सब ठीक है, पर इसकी रिक्वायर्ड फील्ड पॉपुलेट कर दो, वो ये करा, इसको सेव कर दो।
हम्म,
अच्छा टेस्ट नहीं ले सकते, ओके। एबिस एम्प्लॉय, ओके, आओ एम्प्लॉय भी नहीं ले सकता, ठीक है।
एम
इसको अच्छा एबीसी भी हमने डाल रखा है, okay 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 okay, John Doe, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे कि हमारी जो कंट्री है वो हमने चेंज कर दी एक एम्प्लॉय की, जो कि हो गई है इंडोनेशिया आई थिंक, ठीक है। तो वो जैसे जैसे इधर जाते जाओगे, हाँ अब इसका जो है सैलरी इधर दिखा रहा है, तो वो चीज़ है।
हम्म,
अगर इसकी चाहो तो इसके यहाँ से चेंज कर दो, इसमें भी कुछ तो रिक्वायर्ड फील्ड है, हायर डेट वगैरह, इसलिए इसका भी वो बोल रहा है। हाँ, इसको सेव करोगे तो अब देखोगे तो इसकी सैलरी भी, मतलब सॉरी सैलरी करें, इसका कंट्री भी चेंज हो गया। तो जो कैनबन व्यू का एक वो होता है बेनिफिट, वो यही होता है कि उसका जो एडिट वगैरह है वो यहाँ पे दिख जाता है। बट ये मोस्टली जो कैनबन व्यू है वो लीड और अपॉर्चुनिटी के केस में हम यूज करते हैं, जिसमें हमें पता चलता है कि अपॉर्चुनिटी का किस स्टेज में कितनी अपॉर्चुनिटी है, कितना पैसा कहाँ जा रहा है करके, ठीक है, ये होता है।
जी। ओके।
अब जैसे इसकी हमने सारे कुछ सही कर दी, तो अगर इसको चाहे तो यहाँ पे हम डाल सकते हैं। अब इस बारी एरर नहीं थी इसलिए उसने डायरेक्ट उसको कर दिया, ठीक है।
जी।
और इस पे आई थिंक हाँ और कोई भी नहीं है, ठीक है।
हम्म,
ये सी ये चीज है।
जी।
बाकी एडिट कर सकते हो यहीं से, इस पे क्लिक करोगे तो रिकॉर्ड पे तो वो लेके जाएगा ही जाएगा, वो सारी चीजें होती हैं।
हम्म,
तो वापस जाओगे अगर फिर से तो वही कैनबन व्यू में ही दिखेगा अब। तो इसको चेंज करना है तो उसको चेंज कर सकते हो।
ओके। जी।
तो ये बेसिकली था हमारा list view के बारे में जो कैनबन व्यू का था, ठीक है।
हम्म,
एक जो है वो लास्ट जो हमारा list view में है वो है कि लेट्स से कि हम अकाउंट्स पे जाते हैं और ऑल अकाउंट्स पे जाते हैं।
तो इस पे हम चार्ट भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है,
जी।
चार्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो अगर इस चार्ट पे क्लिक करें तो अभी यहाँ पे क्या कर रहा है, सिलेक्टेड चार्ट है, ये है, हमने बनाया नहीं एक्चुअली, इसमें आ रहा है, ठीक है। अकाउंट्स बाय इंडस्ट्री, वो शायद हमने, मैंने बनाया होगा पक्का, इसलिए यहाँ पे ये दिखा रहा है, ठीक है।
जी।
चार्ट कि मतलब हर एक इंडस्ट्री के हिसाब से अकाउंट कितना है। एनर्जी के तीन अकाउंट हैं, अप्रैल का एक है, बायोटेक का एक है, अदर के चार हैं।
हम्म,
तो वो बेसिकली इंडस्ट्री के हिसाब से दिखा रहा है कि अकाउंट्स कौन से हैं। अगर लेट से कि अपॉर्चुनिटी पे हम चलें, मतलब कहने का ये मतलब है कि list view में हम चार्ट्स भी देख सकते हैं अपने हिसाब से जो हमें चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आए, अच्छा इस पे भी बना हुआ है पहले से, कुछ बने हुए हैं तो वो चार्ट्स यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। ये चार्ट्स की हम बाद में भी बात करेंगे, ठीक है।
हम्म,
या तो हम कस्टमर्स पे जाएं, एम्प्लॉयज पे चलते हैं, ऑल एम्प्लॉयज, और इसको पहले तो चेंज करते हैं टेबल व्यू पे, क्योंकि वहीं पे आएगा वो चार्ट।
जी।
हाँ, यहाँ पे कोई नहीं है, ठीक है। लेट्स से कि अब हमें चाहिए कि इस list view के लिए चार्ट नहीं था हमारे पास, हमें चाहिए कि हमें जो एम्प्लॉयज हैं कंट्री के हिसाब से देखने हैं कि कितने एम्प्लॉय किस कंट्री के काम करते हैं, ठीक।
जी। जी।
हमें एम्प्लॉय काउंट करना है बेसिकली, तो हम न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार्ट नेम, तो लेट्स से इसमें हम चार्ट का नेम दे सकते हैं एम्प्लॉय बाय कंट्री, ठीक है।
जी। जी।
चार्ट जो भी चाहिए, हॉरिजॉन्टल चाहिए, डोनट चाहिए, वर्टिकल चाहिए, तो हम लेट्स से डोनट वो वाला होता है जो गोल गोल होता है, ठीक है, तो हमने डोनट कर लिया।
हाँ जी। हम्म,
काउंट, ठीक है, हमें काउंट चाहिए था, किस फील्ड को काउंट करना है, कोई भी फील्ड ले लो हम, जिससे हमने कह दिया नेम फील्ड, ठीक है। तो हम एम्प्लॉय का नेम काउंट कर लेंगे क्योंकि नेम कभी ब्लैंक होगा नहीं,
जी।
ठीक है। नेम ब्लैंक नहीं होगा तो वो सारे एम्प्लॉय काउंट करेगा, ठीक।
हम्म,
और उसके बाद ग्रुपिंग आता है, ग्रुपिंग किस के बेस पे करनी है हमें, कंट्री के बेस पे, क्योंकि हमें एम्प्लॉय कंट्री के बेस पे चाहिए।
जी। हम्म,
ये जो ग्रुपिंग वाली फील्ड होती है, ये वो फील्ड होती है कि किसके बेस पे हमें डेटा शो करना है चार्ट पे।
और
और ये जो एग्रीगेट टाइप होता है, इसमें होता है कि हमें काउंट चाहिए या सम चाहिए या एवरेज चाहिए, तो हमें चाहिए था काउंट
जी।
सारे एम्प्लॉयज का, तो हमने काउंट ले लिया, ठीक। अब इसको अगर हम सेव कर दें तो यहाँ पे देखो ये दिखा रहा है इंडिया के चार एम्प्लॉय हैं, नॉट स्पेसिफाइड का वन है, इंडोनेशिया का वन है, ईरान का वन है। तो यहाँ पे ये चार्ट अब दिखने लगा है हमको, ठीक है।
हाँ जी।
और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो, न्यू पे न्यू भी क्रिएट कर सकते हो। ये जो सॉरी प्लस नहीं, ये जो सेटिंग आइकॉन है इस पे क्लिक करके न्यू भी क्रिएट कर सकते हो,
हम्म,
अब जैसे सैलरी देखनी है, लेट्स से कि अब ये चाहिए कि कंट्री के बेस पे एम्प्लॉयज की सैलरी देखनी है, जितनी कितनी सैलरी हम दे रहे हैं उसको।
जी।
तो हम न्यू चार्ट पे क्लिक करें और इसमें हम कह दें कि सैलरी बाय कंट्री, ठीक। और लेट से डोनट ले लेते हैं, हमको फिर से डोनट चाहिए। क्या चाहिए इस बारी हमें? सम चाहिए, क्योंकि हमें सारे एम्प्लॉयज का सैलरीज का सम मिलाना है, ठीक है।
हम्म।
तो हमने सम किया, कौन सी field? Salary, group by country के बेस पे, और इसको सेव कर दो। तो अब यहाँ पे देखोगे तो वो दिखा रहा है कि ईरान के इतना सैलरी, इंडिया का इतना, इंडोनेशिया का इतना, नॉट स्पेसिफाइड का जीरो।
जी।
तो ये है। अब अगर ये जो बारबरा लेवी का एसी का बहुत ज़्यादा हमने कर दिया था, अगर इसको हम सेव कर दें और फिर ये अभी भी वही आएगा, इसको हमें चेंज करना पड़ेगा, तो पहले हम चेंज करते हैं। तो आप देखोगे तो चेंज हो गया, इंडिया, इंडोनेशिया, ईरान और नॉट स्पेसिफाइड, ठीक।
जी।
आप यहाँ पे चाहो तो इसको चार्ट भी चेंज कर सकते हो, व्यू वर्टिकल चार्ट, तो ये ऐसे दिख रहा है कि थर्टीन मिलियन इंडिया का है, टू पॉइंट फाइव मिलियन इंडोनेशिया का है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ का है तीन सौ छियालीस, मतलब थ्री पॉइंट फोर सिक्स लाख।
हम्म,
और इसी तरह अगर वर्टिकल हॉरिजेंटल करोगे तो हॉरिजेंटल दिखाने लगेगा। जो भी चाहिए उसके हिसाब से, इसमें तीन ही सपोर्टेड होते हैं, वो तीन के हिसाब से देख सकते हो।
जी। जी।
तो मतलब list view एक अच्छी चीज होती है अगर हम बात करें यूजर के हिसाब से, यूजर सारा कुछ यहाँ देख सकता है अपने हिसाब से, ठीक है।
हम्म, जी।
तो ये है हमारा पूरा का पूरा अबाउट list view. कोई क्वेश्चन, कोई डाउट? बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसको, ये सारा कुछ ट्राई करना अपने salesforce ऑर्ग में जाके ये सारा कुछ ट्राई करना।
जी।
अगर नहीं करोगे तो कोई मतलब नहीं है, पढ़ने से याद नहीं रहेगा। ये सारी चीजें जब आप ट्राई करते हो तभी आपको सारी चीजें याद होती हैं। याद क्या, आपको दिमाग में रहता है कि हाँ ये चीज करी थी तो ये ऐसा था, ये चीज करी थी तो ये ऐसा था।
जी।